यह बड़ा काम का नाम है एक बिमारी होती है जिसको करते है स्वराइसिस एक बिमारी होती है जिसके अंतरगत शरीर में खुजिली होती रहती है फुक्णिया निकलती रहती है स्वराइसिस जैसे बिमारी होती है एक किसी किसी के शरीर में बिमारी हो जाती है चमड़ी सफेद पढ़ने लगती है चमड़ी का रंग सफेद हो जाती है एक किसी किसी के शरीर में बिमारी होती है कि पूरे शरीर में चठे पढ़ने लगती है हम निवेदन करेंगे 21 सौंबार पांच बेल पत्र कमल बनाई है बेल पत्र कमल बनाना हमने पहले भी आप लोग उनको कथा में सिखाया पांच बेल पत्र लेना है उसका कमल दल बनाना कमल दल बनाने का करे तो एक-एक जो बेलपत्र। लेते जाते हैं उस बेलपत्र को हम डंडी से जोड़ते हुए चलते रहते हैं widow उसको कमल की तरह उसकी पंखणियों को गोल घुमा कर बेल पत्र को हम पाचों बेल पत्र को जमा लेते हैं जिसके शरीर में चठे पड़ रहे हो वाइट इसपाट पूरे शरीर के अंदर आ गया हो या स्वरैसिस जैसी बिमारी हो रही हो या शमडी का कोई रोग हो गया हो 21 सो लेटा दिजी एक लोटा जल लेकर जाई है साथ में खाली yakटो रहे हैस पात्र को जहाँ से शिवजी का जल गर्ता है वहां उस पात्र को लगा ली जिए शनकर जी पर धीरे धीरे कर्कर वह जल पूरा समर्पित करतीजिए पैँने पचों बेल 1954 को लेकर अजाई है और वह और जल को पांच बार में पीना है, ढीरे ढीरे जैसे जैसे सॉमबार तुमारे बढ़ते contexto जाएंगे वैसे वैसे वह सोरैसिस की भीमारी हो चाहे चमडी का केसा भी रोग हो वह धीरे ढीरे समाप्त होना परारम हो जाता है और वह पेलपत्ञ पूर वह जल काम करना परारम करने, बेल पत्र रुर्जल काम करना परारम करने, बस उसका कमल दल बनना चाहिए, आगे आपको कमल दल बनना, जम के बोलो जरा, जैसे एक बेल पत्री लिए, दूसरी बेल पत्री लेंगे, तो उसके दिशा चेंज करते जाएंगे, तीसरी लेंगे, उसकी दिशा चे कर रका है फिर वो भगवान देव अधिर महादेव को समर्पित करें एक आनंद के नों भुति करा देगा